बस सब्सक्राइब कर दो यार अब सब्सक्राइब कर दिया है तो फिर बेल आइकन भी लबा दो ताकि नोडिफिकेशन चला जाए तो दोस्तों ज्यादा दूर नहीं है वन्प्लस 6 का लॉंच लॉंच हो जाएगा यह में की एंड में या फिर जून के महिने में तो फिर स्प दोस्तों जल्दी से वीडिज शुलू करते है और बात करें इसके डिस्प्ले की तो यह होगा 6.2 इंच इसका डिस्प्ले इंटीन इस्टो नाइश्पेक रेशियो का मतलब 18 इस्टो नाइश्टो नाइश्टो नाइन से थोड़ा सा तॉल क्यूंकि 19 है नंबर ज्यादा है और फिर स्नाप ड्रेगन का 845 एसो सी 256 जीप की स्टोरेज 8 जीबी की रैम और फिर कैमरा सेटप की बात करें तो इस बार हमें मिलने वाला है डूल कैमरा सेटप जैसे मिला था में 1 प्रस 5 5T में लेकिन यह होगा वर्टिकल सेटप तो फिर जैसे मिलता है आइफोन 10 में ज जिस सेलफी कैमरा से आप लाजवाब दिखते हैं मतलब इंस्टाग्राम पे फोटोज अपलोड करते करते आपको लाइक साही जाते हैं वो है 16 मेगा पिक्सल का सेलफी कैमरा और फिर इसकी प्राइस भी मतलब ज्यादा है तो फिर प्राइस की तो हम बात करेंगे और इसमे और यो से आगे का अपडेट जो की है एंड्रोइड पी तो नाम तो रिवील नहीं हो है एंड्रोइड पैनकेक एंड्रोइड पीजा क्या है तो फिर आप बात करते हैं आप प्राइस की तो फिर प्राइस तो थोड़ी सी ज्यादा है कैनेडा के हिसाब से यह है 48,800 मतलब व इंडिया में अभी कितना होगा मैं इतना प्रेडिक नहीं कर सकता लेकिन इंडिया में भी महेंगा ही होगा अगर बागी जगे ऐसी प्राइसिंग है तो इंडिया में तो पक्का महेंगा होगा क्योंकि आइफोन 10 को यह देख लो बागी जगे थोड़ा सस्ता इंडिया में महंगा है मतलब एक लाग दो हजार का सिर्फ फोन आ रहा है और फिर प्राइस तो थोड़ी से जादा है और फिर पिसले साल जो हुआ था वनप्लस का सेल 5T 5 का तो फिर वो तो एकदम कमाल का गयाता है मतलब 3 टाइम्स मूर था वनप्लस 3 3T से तो फिर मतलब बस इतना ही तो मैं अपने ओपिनियंस की बात अभी नहीं करूँगा क्योंगी यह लीक्स है पूरा मत मानो इसे लीक्स है लेकिन लीक कहीं न कहीं इसमें से कुछ तो सही है यह मैं बोल सकता हूँ और फिर जून तक वेट कर लो या फिर मेक एन तक और फिर तिक आगा आपको रिज़ाल्ट और मैं मिलता हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में